हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 16.3 का क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं क्या है। In class 11 of a school 40% of students study mathematics and 30% students biology, 10% of the class study both mathematics and biology. क्या कह रखा है, एक स्कूल के अंदर Class 11th के अंदर 40% स्टूडेंट्स ने तो मैथमेटिक्स ले रखा है, मतलब नॉन मेडिकल, 30% स्टूडेंट्स ने बायोलॉजी ले रखी है, मतलब मेडिकल ले रखी है, और 10% बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कंबाइन ले रखी है, मैथमेटिक्स भी और बायोलॉजी भी, दोनों भी ले रखे हैं। If a student is selected at random, अगर क्या किया जाए पूरी क्लास से एक बच्चा सेलेक्ट किया जाए randomly from the class, find the probability that he will be studying mathematics और बायोलॉजी। तो हमने प्रोबेबिलिटी किसकी निकालनी है, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी दोनों जिस बच्चे ने ले रखी हो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। ठीक है, सिंपली समझ में आ गया क्वेश्चन क्या करना है, देखते हैं। सबसे पहले यहां पे देखो मैथमेटिक्स दे रखा है हमारा 40%, तो इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ेगी। कैसे निकलेगी देखते हैं, यहां पे सॉल्यूशन देखते हैं। 40% student are of mathematics, mathematics के हैं, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ किसकी, मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स की क्या हो जाएगी, पी ऑफ एम मान लेंगे इसको। 40% दे रखा है तो 40 बाई 100, तो कितनी होगी 0 बाई 0, यहाँ पे क्या आ गया मेरा 2 बाई 5, तो 2 बाई 5 प्रोबेबिलिटी होगी हमारी किसकी, मैथ वाले स्टूडेंट्स की। अब 30% स्टूडेंट्स किसके हैं, 30% स्टूडेंट्स are of biology. जिस तरीके से क्वेश्चन कर रहा हूं उसी तरीके से करना है, थोड़ी बहुत स्टेटमेंट आप अपनी तरीके से लिख सकते हैं। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बायोलॉजी स्टूडेंट्स क्या हो जाएगी, 30% है तो 30 बाई 100, परसेंट में है तो 100 हो जाएगा ना डिवाइड में, 0 से 0, तो कितनी आ गई 3 बाई 10। ये भी पता चल गया। और क्या दे रखा है डेटा, 10% ऐसे स्टूडेंट हैं जो दोनों स्टडी करते हैं, मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी। यहां पे देखो वर्ड क्या यूज किया है, एंड, एंड मतलब मैथ और बायोलॉजी का इंटरसेक्शन दे रखा है। तो यहां पे हमें क्या दे रखी है, 10% are of both mathematics and biology. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ मैथ इंटरसेक्शन बायोलॉजी क्या हो जाएगी, 10% है तो 10 बाई 100, तो 0 से 0 कैंसिल, तो कितनी आ गई 1 बाई 10। समझ में आया या नहीं आया? क्लियर हो गया होगा यहां तक, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। जो भी स्टेटमेंट दे रखी हो मैं बार बार बोलता हूं बड़े ध्यान से पढ़नी है, वहीं पे आपका सारा का सारा सॉल्यूशन छिपा हुआ होता है। अब यहाँ पे मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी बोल रखा है तो इसका मतलब इंटरसेक्शन। कुछ बच्चों को तो पता ही नहीं लगेगा कि यहाँ पे इंटरसेक्शन भी गिवन है।
तो स्टेटमेंट बड़े अच्छे से पढ़नी होती है, ये मत सोचा करो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, कर रखा है एक मिनट में कर लूंगा। अब यहां पे क्या करे, वो स्टेटमेंट थोड़ी सी चेंज कर ले, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी दे दे, तो इसका मतलब ये यूनियन दे रखा है हमें। समझ में आई बात, क्लियर है? अगर अच्छे से कंसेप्ट समझ में आ रहे हो ना nexaclasses पे, तो सब्सक्राइब जरूर करना है चैनल, लाइक करना है, शेयर जरूर करना है, ठीक है। तो यहां पे हमें इंटरसेक्शन दे रखा है वन बाई टी रो टेन। अब हमने निकालना क्या है, देखो find the probability that he will be studying mathematics और बायोलॉजी, मतलब यूनियन फाइंड आउट करना है मैथ और बायोलॉजी का। तो हमने फाइंड आउट करना है probability of math union biology हमारा क्या होगा, ठीक है। अब सिंपल सा फॉर्मूला है, probability of mathematics union biology is equal to किसके होगी, Probability of mathematics प्लस में Probability ऑफ बायोलॉजी माइनस क्या कर देंगे, probability of math intersection biology. बस सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है। तो यहां पे क्या आ जाएगा, P of M union B is equal to P of M देखो बच्चों क्या है, टू बाई फाइव रख दिया भाई, प्लस में पी ऑफ बी देखो कितना है, थ्री बाई टेन रख दिया, माइनस में इंटरसेक्शन है वन बाई टेन। अब इसको तो सोल्व आउट इजिली कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। एलसीएम आ गया इसका टेन, फाइव टू जा टेन, टू टू जा फोर, प्लस में थ्री माइनस वन। अब ये क्या हो गया, four plus three seven, seven में से वन गया six by ten. Six by ten को क्या लिख सकते हैं हम, जीरो पॉइंट सिक्स। तो ये Probability आ गई हमारी किसकी, मैथ और बायोलॉजी की। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो ये हो गया हमारा आंसर। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का भी अगर लगता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अदरवाइज nexaclasses को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support for Nexa classes. Thanks.